Hello everyone, welcome in my class. स्वागत है आपका top 25 most important MCQ type series में और आप सभी लोग का स्वागत है इसमें। और शुरू करने से पहले सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। सभी लोग बहुत अच्छे अच्छे कमेंट कर रहे हैं और सबसे बड़ी बात तो ये कि आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं, क्योंकि मैंने जितने भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछा आप सभी लोगों ने बहुत अच्छे से आंसर दिया है। तो ये बहुत अच्छा लगा मुझे, क्योंकि जो मैं मेहनत कर रही हूँ वो मुझे कहीं ना कहीं सफल होती हुई दिख रही है। ठीक है, तो आप इसी तरह पढ़ते रहिए। और मेरे जो मैंने जो भी टॉपिक आपको पढ़ाए हैं, चाहे वो प्रभु जाति है, चाहे वो संस्कृतिकरण है, तो मैंने लगभग उस टॉपिक से रिलेटेड सभी क्वेश्चन को कवर करने की कोशिश की है और लगभग मैंने श्रीनिवास को कवर भी किया है। हाँ, एक दो क्वेश्चन मुझसे छूट रहे हैं, तो मैं इस टाइप के जब भी कोई वीडियो बनाऊंगी एमसीक्यू टाइप की, तो उसमें मैं वो क्वेश्चन डाल दूंगी। आप लोग ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो हम इसको भी कवर करते रहें, हम रिवीजन भी करते रहें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन के माध्यम से, और साथ ही हम लेक्चर वीडियो भी अटेंड कर रहे हैं। तो इस तरह से हमारी दोनों चीज़ें कवर हो रही हैं। तो धीरे, हमारे पास समय नहीं है तो हम दोनों चीज़ों को एक साथ कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, और दूसरी बात कि कुछ बच्चे ये कह रहे हैं कि ये हमारा टॉपिक नहीं है, तो ये नहीं है। आप अपने सिलेबस को उठाइए, पहले आप अपने सिलेबस को देखिए। अगर आपके सिलेबस में वो टॉपिक है तो आप उस वीडियो को देखिए। ठीक है, ये तब संभव हो जाए हो पाएगा जब आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। ठीक है, तो आप अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग टॉपिक का वीडियो उठाइए और उसे देखिए। ठीक है, अगर नहीं है तो हम आगे डाल देंगे। आप कमेंट करिए कि इस टॉपिक पे मैम वीडियो बनाइए, तो हम उस टॉपिक पे, हम चाहते हैं कि आप सभी को, जो भी sociology के स्टूडेंट हैं, वो उन सब बच्चों को लाभ मिले। ठीक है, और इस वीडियो में हमने कुछ करंट इशू जैसे क्वेश्चन भी डाले हैं, तो इसलिए वीडियो को अंतिम तक आप देखिए ताकि आपको वो पता चले। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, लघु परंपरा एवं बृहद परंपरा की अवधारणा संबंधित है। तो इसका राइट आंसर है बी, रॉबर्ट रेडफील्ड। ये क्वेश्चन स्टूडेंट के द्वारा पूछा गया था। ठीक है, तो इसलिए मैंने इसे फर्स्ट नंबर पे रखा हुआ है, तो आप लोग ध्यान से सुनिए। देखिए, लघु और बृहद परंपरा की अवधारणा रॉबर्ट रेडफील्ड महोदय के द्वारा दी गई थी। ठीक है, और इन्होंने कृषक समुदाय के सांस्कृतिक जीवन के विश्लेषण की एक पद्धति के रूप में किया इस अवधारणा का शुभारंभ। ठीक है, ये दोनों जुड़वा अवधारणाएं, ठीक है, रॉबर्ट रेडफील्ड की महत्वपूर्ण अवधारणाओं में से एक है। अब देखिए कि बृहद परंपरा क्या होती है। तो बृहद परंपरा से तात्पर्य ऐसे उच्च और बौद्धिक विचारों से है जिस जिनका जन्म व विकास विद्यालयों तथा देवालयों में होता है, मीन्स कि संस्था संस्थागत तरीके से होता है। ठीक है, वहीं दूसरी तरफ लघु परंपरा से तात्पर्य ऐसे विचारों से है जिनका उद्भव या जिसकी उत्पत्ति स्थानीय संस्कृति या गांव में होती है। ठीक है, एक सीमित क्षेत्र में, एक सीमित दायरे में। इसे हम एक उदाहरण के रूप में आपको बताते हैं। देखिए, हम बाहर, हम होली मनाते हैं, हम दीपावली मनाते हैं। तो होली और दीपावली कहाँ? यूपी में भी मनाई जाती है, बिहार में भी मनाई जाती है, गुजरात, महाराष्ट्र, दिल्ली, ठीक है, बहुत जगह मनाया जाता है। तो ये कहाँ कैसे मनाई जा रही है? एक बहुत बड़े क्षेत्र में मनाई जा रही है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसका जन्म एक संस्थागत तरीके से हुआ था। और दूसरी बात कि इसका एविडेंस मिलता है, जैसे दीपावली को ही ले लें तो ये हमें रामायण में आप देखेंगे कि इसका एविडेंस मिल रहा है, होली का भी हमें एविडेंस पुराणों के माध्यम से मिलता है, वेदों के माध्यम से मिलता है, ठीक है। लेकिन लघु परंपरा क्या है? एक छोटे और सीमित स्थानीय क्षेत्र पर मनाई जाती है, फॉलो की जाती है वहाँ के लोगों के द्वारा। जैसे मान लीजिए कि एकादशी व्रत, ठीक है, और इसी तरह से छो-, छोटे-छोटे जो त्यौहार के रूप में होते हैं उन्हें हम लघु परंपरा कहते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि ये छोटे यानी लघु परंपराएं ही धीरे-धीरे विकसित होते होते बृहद परंपरा का रूप धारण कर लेती है। इसका मैं छोटा सा उदाहरण एक और दूंगी आपको। जैसे छठ पूजा होती है जो नदी के किनारे, तालाबों के किनारे मनाई जाती है, वो पहले बंगाल में मनाई जाती थी। फिर धीरे-धीरे क्या हुआ कि फिर धीरे-धीरे हमारे पूरे पूर्वांचल साइड में इसे मनाया जाने लगा। और आज हम देखते हैं कि लगभग जहाँ भी पूर्वांचल के लोग निवास कर रहे हैं वहाँ वहाँ छठ पूजा मनाई जा रही है। तो अब ये लघु परंपरा के रूप में इसकी उत्पत्ति हुई और आज ये एक बृहद परंपरा का रूप धारण कर ली है, ठीक है। तो इसे हम लघु और बृहद परंपरा के रूप से जानते हैं और रॉबर्ट रेडफील्ड की ये अवधारणा है। क्वेश्चन नंबर टू, अपनी संस्कृति की परिभाषा के लिए निम्नलिखित में से कौन अधिक सुपरिचित है? तो संस्कृति शब्द की उत्पत्ति टायलर महोदय ने ही की थी, ठीक है। तो इन्हीं की परिभाषा सबसे ज़्यादा फेमस है। तो इनकी परिभाषा में देखिए इन्होंने क्या कहा है, संस्कृति वह संपूर्ण जटिलता है जिसमें ज्ञान, विश्वास, कला, नैतिकता, कानून, प्रथा तथा वे सभी क्षमताएं व गुण सम्मिलित हैं जिनके, जिन्हें मानव समाज का सदस्य होने के नाते प्राप्त करता है। मीन्स कि टायलर महोदय ने संस्कृत से रिलेटेड सारी चीज़ों को कवर कर लिया इसमें, इसलिए इनकी परिभाषा को ज़्यादा उपयुक्त माना जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से सदस्यता किसमें नहीं होती? तो इसका राइट आंसर है ए, संस्था। संस्था क्या है? कार्य प्रणाली है, नियम और कार्य प्रणालियों की एक गुच्छा है, ठीक है। और नियम और कार्य प्रणालियों को हम फॉलो करते हैं, न कि हम उसकी सदस्यता लेते हैं, ठीक है। तो संस्था कार्य प्रणाली का स्थापित स्वरूप होती है जिसमें सदस्यता का बोध नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से कौन से एक कारक ने भारतीय जाति व्यवस्था को बनाए रखने में मदद की? तो राइट आंसर है हमारा ए, सजातीय अंतःविवाह। ठीक है, यहाँ पे हम आपको बता दें कि बहुत सारे ऐसे समाजशास्त्री हैं जिन्होंने ये बताया कि अगर भारतीय समाज से जाति व्यवस्था को हटाना है तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा कि हमें अन्य दूसरी जातियों के साथ वैवाहिक संबंध बनाने होंगे। ठीक है, तो इससे ये पता चलता है कि भारतीय समाज में जाति व्यवस्था को बनाए रखने में सजातीय अंतर्विवाह का महत्वपूर्ण योगदान है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से किसने तीन प्रकार के जादू, उत्पादक, संरक्षात्मक एवं घातक जादू में जादू में अंतर स्पष्ट किया? तो इसका राइट आंसर है एस सी दुबे। ठीक है, जादू का यह वर्गीकरण एस सी दुबे महोदय के द्वारा किया गया था और फ्रेजर ने भी अनुकरणात्मक एवं संक्रात्मक जादू के बारे में बात की। ठीक है, तो उन्होंने जादू को दो भागों में बांटा, अनुकरणात्मक एवं संक्रात्मक जादू। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से सर्वप्रथम सामाजिक नियंत्रण शब्द का प्रयोग किसने किया? तो इसका राइट आंसर है हमारा B E V Ross. E V Ross महोदय ने 1901 में सामाजिक नियंत्रण शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से कौन संस्कृति का भाग नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा बी रेलफत। समाजशास्त्र में एक परिभाषा दी गई है, इसे आप ध्यान से सुनिए तो आपको समझ में आएगा कि संस्कृति क्या है और सभ्यता क्या है। देखिए, संस्कृति वह है जो हम हैं, जबकि सभ्यता वह है जो हम रखते हैं। तो इस आधार पे धार्मिक उदारता और संस्कारों का अनुष्ठान क्या है? संस्कृति है, क्योंकि ये विशेषताएं हमारे से जुड़ी हुई हैं। लेकिन रेल पथ क्या है? सभ्यता का अंग है। ठीक है, इसे हम रखते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में से कौन ग्रामीण अर्थव्यवस्था में अंशदान नहीं करता? देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए कि अंशदान नहीं करता। हमने इस क्वेश्चन को यहाँ पे इसलिए रखा ताकि आपको हम बता सकें कि इस टाइप के क्वेश्चन में बच्चे बहुत गलतियाँ करते हैं। क्या पढ़ा? ग्रामीण अर्थव्यवस्था पढ़ लिया और ऑप्शन पढ़ लिया। ग्रामीण अर्थव्यवस्था से क्या संबंध है? गृह उद्योग और पशुपालन, इसलिए हमने राइट आंसर लगा दिया सी दोनों। ऐसा नहीं है, आप क्वेश्चन को पूरा पढ़िए, अंशदान नहीं करता, यहाँ पे नहीं की बात की गई है, ठीक है। जबकि गृह उद्योग और पशुपालन ग्रामीण अर्थव्यवस्था में अंशदान देते हैं, अंशदान ही नहीं देते बल्कि सामाजिक, ग्रामीण सामाजिक अर्थव्यवस्था के मजबूत आधार हैं, ठीक है। तो इसलिए हमारा राइट आंसर है डी, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर नाइन, यह किसने कहा कि व्यक्तियों की संस्कृति का मात्र निर्धारक उत्पादन प्रणाली है? तो राइट आंसर है हमारा डी, मार्क्स, ठीक है। संघर्षात्मक विचारधारा से संबंधित कार्ल मार्क्स महोदय का मानना है कि समाज में परिवर्तन केवल और केवल आर्थिक कारकों के द्वारा ही होता है, ठीक है। तो इसलिए हमारा राइट आंसर है डी, कार्ल मार्क्स।
क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से कौन परिस्थिति का सूचक नहीं है? तो इसका राइट आंसर है हमारा सी, श्रमिक। श्रमिकों की समाज में कोई परिस्थिति नहीं होती है और मैकाइवर और पेज ने कहा भी है कि परिस्थिति वह सामाजिक पद है जो व्यक्तिगत गुण तथा सामाजिक सेवा से पृथक व्यक्ति के आदर, प्रतिष्ठा तथा प्रभाव की मात्रा का निर्धारण करती है। ठीक है, जैसे भारत रत्न है, पद्म विभूषण है, तो क्या है कि एक पुरस्कार है जो समाज में सम्मानित व्यक्तियों को दिया जाता है, जिससे उनकी परिस्थिति में बढ़ोतरी होती है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है हमारा सी, श्रमिक। क्वेश्चन नंबर अलेवन, निम्नलिखित में से कौन प्रतिष्ठा का सुख लेता है? तो इसका राइट आंसर है हमारा डी, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन ए एक धनी व्यापारी, ऑप्शन बी एक दलाल। ठीक है, इन्हें समाज में कोई प्रतिष्ठा नहीं प्राप्त होती है। जबकि उदाहरण स्वरूप एक दंडाधिकारी, जिन्हें न्यायाधीश भी कहा जाता है, समाज में उन्हें एक सम्मानित व्यक्ति माना जाता है, इसलिए उनका पद क्या है, एक प्रतिष्ठा का घोतक है और उन्हें प्रतिष्ठा का सुख प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नलिखित में से कौन सा आदर के अर्थ का सूचक है? तो इसका राइट आंसर है हमारा बी, एक ईमानदार दलाल। देखिए इसमें क्या है, दलाल के साथ में कौन सा शब्द जुड़ा है, ईमानदार दलाल। अब देखिए, एक ही परिस्थिति धारण करने वाले सभी व्यक्ति अपने कर्तव्यों, दायित्वों एवं भूमिकाओं का निर्वाह समान रूप से नहीं करते। मीन्स कि समाज में बहुत सारे व्यक्तियों को एक जैसे पद मिलते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं होता है कि सभी लोग अपने कर्तव्यों का निर्वाह समान रूप से करें। यानी कुछ लोग क्या होता है कि पद मिलने के बाद भ्रष्ट भी हो जाते हैं। तो क्या होता है कि उनकी उसी तरह से उनकी प्रतिष्ठा भी फिर समान नहीं रह जाती है। यानी जो लोग अपने पद को लेकर ईमानदार हैं, अपनी कर्तव्य, दायित्व, भूमिकाओं का निर्वाह सही ढंग से कर रहे हैं, तो समाज समाज क्या कर रहा है, उनको आदर स्वरूप देख रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर ईमानदार दलाल यानी ईमानदार शब्द का प्रयोग किया गया है, यानी वो दलाल क्या है, ईमानदार है और उसे आदर दिया जा रहा है समाज से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित में कौन सी सामाजिक नियंत्रण की अनौपचारिक पद्धति है? तो इसका राइट आंसर है डी, विश्वास। देखिए कानून, शिक्षा, न्याय ये सभी औपचारिक नियंत्रण के साधन हैं। ये समाज में औपचारिक पद्धति के माध्यम से समाज में नियंत्रण स्थापित करते हैं, जबकि धर्म, विश्वास, परंपराएं ये सभी सामाजिक नियंत्रण के अनौपचारिक साधन होते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, नगरों तथा कस्बों के अस्तित्व में आने के कारण आ, क्या है? तो इसका राइट आंसर है सी, औद्योगिकीकरण। देखिए जहाँ भी उद्योग लगते हैं, बड़े-बड़े उद्योग जहाँ भी उद्योगों का निर्माण किया जाता है, वहाँ पे क्या होता है कि धीरे-धीरे जनसंख्या का वास होने लगता है, क्योंकि बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा होती है। लोग रोज़गार प्राप्त करने के लिए ऐसे स्थान ऐसे स्थानों पे जमा होने लगते हैं। और इसका कारण ये होता है कि श्रमिक दूर से आते हैं ना, लोग काम करने दूर से आते हैं, फिर क्या करते हैं, वहीं पे बस जाते हैं। तो इससे नगरों और कस्बों का विकास होने लगता है, ये अस्तित्व में आने लगते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रामीण राज्य की अवधारणा है? तो इसका राइट आंसर है हमारा डी, सरकारी विकेंद्रीकरण। सत्ता का केंद्रीकरण न करके उसका विकेंद्रीकरण कर दिया जाना चाहिए, ऐसा गांधी जी का मानना था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, प्राणी तथा पर्यावरण के मध्य संबंध का अध्ययन कहलाता है। तो इसका राइट आंसर है हमारा डी, पारिस्थितिकीय विज्ञान। पारिस्थितिकीय विज्ञान प्राणी एवं पर्यावरण का अध्ययन करता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्नलिखित कारकों में से कौन ग्रामीण सामाजिक व्यवस्था को प्रभावित करता है? तो इसका राइट आंसर है सी, दोनों ए और बी दोनों। ठीक है, देखिए उसकी नगर से निकटता, यानी नगर से जो भी ग्राम नज़दीक होता है तो उसका विकास तीव्र गति से होता है, तो इससे सामाजिक व्यवस्था प्रभावित होती है। दूसरा भी जाति व्यवस्था, तो सभी को पता है कि ग्रामीण समाज की ये सबसे बड़ी विशेषता है कि जाति व्यवस्था वहाँ पे थोड़ा सा कठोर तरीके से पाई जाती है। ठीक है, वहाँ पे पालन इसका कठोरता से होता है। क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्नलिखित में से कौन नगरों के विकास का कारण नहीं है? तो इसका राइट आंसर है सी, केवल तीन एवं चार। यहाँ पे ऑप्शन तीन और चार गलत है। जनता का स्वास्थ्य के प्रति दृष्टिकोण, तो ये नगरों के विकास में कहीं भी जिम्मेदार नहीं है। ऑप्शन फोर कृषि का विकास, तो ये भी जिम्मेदार नहीं है, ग्रामीण समाज की विकास के द्योतक है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, निम्नलिखित में से सही स्थान बताइए एक ग्रामीण समाज में। ऑप्शन ए, एक सामाजिक समूह अथवा वर्ग से दूसरे में बदलाव निरंतर नहीं होता है। ऑप्शन बी, एक वर्ग से दूसरे में निरंतर बदलाव होता रहता है। ऑप्शन सी, एक स्थान से दूसरे स्थान को निरंतर बदलते रहते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन बी में कहा गया है कि एक वर्ग से दूसरे में निरंतर बदलाव होता रहे, ये गलत है, ऐसा ग्रामीण समाज में नहीं होता है। ऑप्शन सी, एक स्थान से दूसरे स्थान को निरंतर बदलते रहते हैं, ये भी गलत है, क्योंकि ग्रामीण समाज में जहाँ पर हमारा निवास स्थान होता है, कई पीढ़ियों से लोग वहीं पे बने हुए हैं, आप देख सकते हैं। ऐसा शहरों में होता है क्योंकि जॉब के कारण हम निरंतर अपने स्थान बदलते रहते हैं, या जैसे ट्रांसफ़र हो गया, या बेहतर सुख सुविधा प्राप्त करने के लिए भी हम अपना स्थान बदलते रहते हैं। ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, एक सामाजिक समूह अथवा वर्ग से दूसरे में बदलाव निरंतर नहीं होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, सुभेद्य वर्गों के अंतर्गत निम्नलिखित में कौन शामिल है?
तो इसका राइट आंसर है उपरोक्त सभी अनुसूचित जातियाँ, एलजीबीटी समुदाय, महिलाएँ, बच्चे एवं वरिष्ठ नागरिक सभी इससे, इस वर्ग से में शामिल हैं। देखिए, सफ़ेद समूह वे समूह हैं जो सामान्य सामा, सामान्य जनसंख्या की तुलना में गरीब हैं, सामाजिक स्तरीकरण के उच्च जोखिम का अनुभव करते हैं। इनमें बच्चे, ठीक है, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, ओबीसी, वरिष्ठ नागरिक, विकलांग व्यक्ति जिन्हें अब दिव्यांगजन कहा जाता है, एलजीबीटी समुदाय, गरीब आदि आते हैं। ठीक है, तो इसीलिए हमारा राइट आंसर है डी, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अनुसूचित जातियों को परिभाषित करता है? तो इसका राइट आंसर है हमारा ए, अनुच्छेद तीन सौ छियासठ पच्चीस। भारतीय संविधान अनुच्छेद तीन सौ छियासठ पच्चीस अनुसूचित जातियों को ऐसी जनजातियों और समूहों समुदायों के रूप में परिभाषित करता है जिन्हें संविधान के प्रयोजनों के लिए अनुच्छेद 342 के अधीन अनुसूचित जा, जातियां समझा जाता है। ठीक है, तो हमारा right answer A. Question number twenty two, mother and child tracking योजना किस मंत्रालय की पहल है? हमारा राइट आंसर हो जाएगा सी, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय। मदर एंड चाइल्ड ट्रैकिंग योजना स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की पहल है, जिसका उद्देश्य गर्भवती महिलाओं तथा पाँच वर्ष की आयु तक के बच्चों को स्वास्थ्य सेवा तथा टीकाकरण का पूर्ण लाभ प्रदान करने हेतु सूचना प्रौद्योगिकी का लाभ उठाना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, वन बंधु कल्याण योजना का उद्देश्य है, तो इसका राइट आंसर है डी, आदिवासियों के कल्याण के लिए। ठीक है, वन बंधु कल्याण योजना का उद्देश्य जनजातीय लोगों के आवश्यकता आधारित तथा परिणाम उन्मूलन समग्र विकास के लिए सक्षम वातावरण निर्मित करना है। तो इसका राइट आंसर हमारा डी, आदिवासियों के कल्याण के लिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, स्वीकृति योजना संबंधित है, तो इसका राइट आंसर है हमारा डी, एल जी बी टी। देखिए, स्वीकृति योजना उड़ीसा सरकार द्वारा आरंभ की गई एक अम्ब्रेला योजना है, जिसे विविध उद्देश्य के साथ मिशन मोड पर संचालित किया जाना है और यह एल जी बी टी व्यक्तियों को समतापूर्ण न्याय को सुनिश्चित कराने के लिए है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, ये हमारा आखिरी क्वेश्चन है। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने सार्वभौमिक पहुंच प्रदान करने के लिए एक राष्ट्रव्यापी प्रमुख अभियान की संकल्पना की है जो आ, इसमें संबंधित है। तो इसका राइट आंसर है सी, केवल एक, सुगम्य भारत अभियान। देखिए, सुगम्य भारत अभियान का उद्देश्य दिव्यांगजन, जिन्हें विकलांग कहा जाता था पहले, लोगों को समान अवसर प्रदान करने और स्वतंत्र रहने एवं एक समावेशी समाज की सभी पक्षों में पूरी तरह भाग लेने में सक्षम बनाता है। यानी दिव्यांगजन को समाज की मुख्य धारा से जोड़ने का प्रयास किया जा रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हमने 25 क्वेश्चन कवर किए, ठीक है। उम्मीद है आप लोग को वीडियो पसंद आई है, तो आप लोग वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। Thank you.